हेलो एवरीवन, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर मीट माय फैमिली पर। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ अपना संडे रूटीन शेयर करने जा रही हूँ, क्योंकि इस video के लिए आप लोगों ने काफ़ी रिक्वेस्ट की है कि मैम आप अपने पूरे दिन का रूटीन शेयर करें कि कैसे आप अपने घर के काम को मैनेज करती हैं और कैसे यूट्यूब के लिए video बनाती हैं। हमारे पास तो टाइम ही नहीं बचता है, पूरा दिन घर के काम में ही निकल जाता है। तो आज मैं आपके साथ अपना पूरा दिन का रूटीन शेयर करने जा रही हूँ। तो फ्रेंड्स देखिए, जैसे आप सबके घर में काम है वैसा ही काम मेरा घर में है। हम हम सबके घर में सेम काम होता है, बस कुछ काम ऐसे हैं जिनको हम रोज़ नहीं करते हैं। तो मैं कौन से काम को रोज़ नहीं करती हूँ वो मैं आपको video के लास्ट में बता दूँगी। तो फ्रेंड्स, हम सुबह के छः बजे से video स्टार्ट कर रहे हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं सुबह छः बजे उठती हूँ तो सबसे पहले मैं अपने मोबाइल को चेक करती हूँ। जैसे मैं video अपलोड करती हूँ तो उसको चेक करती हूँ कि कैसे व्यू आए हैं। उसके बाद मैं ईमेल चेक करती हूँ, कोई ईमेल तो नहीं आई है। मोबाइल चेक करने के बाद मैं दूसरे नंबर पे ब्रुश करती हूँ और मुँह धोती हूँ। तो चलिए हम दूसरे नंबर पे चलते हैं। तो देखिए, अब मैं जा रही हूँ यहाँ पर ब्रुश करने। तो ब्रुश करने के बाद में फिर मैं देखिए जाती हूँ अपनी किचन में। तो देखिए, मेरी किचन में शाम को ही बिल्कुल क्लीन करके सोती हूँ, तो इसलिए मुझे सुबह एकदम क्लीन मिलती है, तो मुझे सुबह सफाई करने की ज़रूरत नहीं रहती है। अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ चाय। तो हमारे घर में चाय कोई नहीं पीता है, बस मैं चाय पीती हूँ और वो पीते हैं। तो मैं यहाँ पे दो कप चाय बना रही हूँ, बाकी के लिए मैं बाद में दूध तैयार करूँगी। तो यहाँ पर मैं थोड़ी सी चाय बना रही हूँ। तो मैंने गैस को ऑन कर दिया है और यहाँ पर मैं इसी देखिए यहाँ इसके ऊपर जो बॉक्स है उसी में मैं चाय का सामान रखती हूँ, जैसे कि मैंने अपनी किचन टूर में आपको दिखाया था। तो यहाँ पे मैं डायरेक्ट दूध और थोड़ा पानी मिक्स करके चढ़ा देती हूँ। उसके बाद में मैंने चाय की पत्ती डाल दी है। यहाँ पर मैं थोड़ी सी चीनी डाल रही हूँ। तो देखिए, चाय बनाने का तरीका सबका अलग-अलग होता है, तो मैं भी अपने तरीके से बनाती हूँ और चाय बहुत ही टेस्टी बनती है। अब यहाँ पर मैं कुछ मसाले डाल रही हूँ इसमें। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सबके घर में काम है वैसा ही काम मेरा घर में रहता है, लेकिन टाइम निकालना पड़ता है हमें कुछ अलग करने के लिए। तो मैं आज आपको पूरा दिन का जो रूटीन है वो बताने जा रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए, हमारी चाय है जो बन चुकी है। अब मैं इसको डायरेक्ट दो कप में ही निकालूंगी, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि बर्तन धोने का काम ज़्यादा बढ़े, तो डायरेक्ट मैंने दो कप में ही छान ली है।
और देखिए यहाँ पर मैं चाय की पतीली को हैंड टू हैंड धो के रख देती हूँ। देखिए हमारा टाइम भी बच जाता है और फिर हमारा काम बढ़ता नहीं है। हम इकट्ठे करते हैं बर्तनों को तो हमारा काम बढ़ जाता है और बर्तन सूखने के बाद मतलब दुगना टाइम लगता है। तो यहाँ पर मैंने हैंड टू हैंड अपनी पतीली को धो के रख दिया है और इसमें दो मिनट भी नहीं लगे हैं और अब हम चाय पियेंगे। चाय पीने के बाद में देखिए मैं यहाँ पे कपड़ा धो रही हूँ। तो मैं वाइट कपड़े अलग करूँगी और कलर वाले कपड़े अलग करूँगी और यहाँ पे मशीन को चालू कर दूँगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने वाइट वाइट कपड़े एक साइड में मैं रंगीन कपड़े निकाल रही हूँ और वाइट कपड़े इसमें डाल कर इसमें पानी डाल दूँगी। यहाँ पर देखिए मैं पानी डाल रही हूँ क्योंकि नल है जो दूसरी साइड में है तो मैं नली से पानी नहीं लाई हूँ। यहाँ पर मैंने बाल्टी से ही पानी डाल दिया है। अब मैं इसमें यहाँ पर डिटर्जेंट डाल रही हूँ तो मैंने एक कप की माप ले रखी है तो मैं कप से ही डालती हूँ। यहाँ पर वाइट कपड़े थोड़े कम है तो मैंने एक ही कप डिटर्जेंट डाली है। अब मैं इसको चालू करके छोड़ दूँगी, तब तक मैं कोई दूसरा काम कर लूँगी। तो यहाँ पर कपड़े मतलब मैंने निकाल लिए हैं, फिर मैं वापस मैंने डाल दिए हैं क्योंकि दो तीन बार में कपड़े हमारे धुलेंगे। काफ़ी कपड़े इकट्ठे हो जाते हैं क्योंकि मैं रोज़ कपड़े नहीं धोती हूँ, मैं संडे को ही कपड़े धोती हूँ। तो यहाँ पर अब मैं कपड़े को निकाल लूँगी यहाँ पर नल के पास में और फिर मैं मशीन में ही सुखाऊँगी इनको। मशीन में सुखाने के बाद में मैं छत पर इनको धूप में थोड़ी देर रख सुखा दूँगी क्योंकि अभी बारिश का मौसम में थोड़ी बहुत भी सीलन रह जाती है कपड़ों में तो बदबू आने लगती है। तो अब मैं सुखाने वाली में डाल रही हूँ यहाँ पर देखिए। और यहाँ पर मैंने अपने पोंछे थोड़े ऊपर कर रखे हैं भीगने की वजह से। अब मैं मशीन को यहाँ पे वापस चालू कर दूँगी। तो कपड़े मेरे सूख गए हैं और सारे कपड़े मैंने धो लिए हैं। अब मैं इनको ऊपर सूखने के लिए डाल दूँगी। ये देखिए कपड़े मैंने सुखा दिए हैं। पूरे कपड़े मैंने एक साइड में नहीं सुखाए हैं, कुछ कपड़े मैंने दूसरी साइड में सुखाए हैं और कुछ कपड़े मैंने इस साइड में सुखाए हैं। तो कपड़े मैंने सुखा दिए हैं। पाँचवें नंबर पे अब हम जा रहे हैं झाड़ू लगाने। तो यहाँ पर मैं साढ़े नौ बजे तक मैं कपड़ों से फ्री हो गई हूँ क्योंकि काफ़ी सारे कपड़े थे। सप्ते भर के कपड़े इकट्ठे करके मैं संडे को धोती हूँ। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ, मैंने पिछली संडे को ये वीडियो शूट की थी और मैं अभी संडे को इसको अपलोड करूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने झाड़ू भी निकाल दी है। अब मैं पोछा लगा दूँगी। तो यहाँ पे मैं पोछा लगाने वाला ये मार्केट से लेके आई थी, मैंने आप लोगों के साथ शेयर नहीं किया है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा है। इससे हमारा जो टाइम है बहुत ज़्यादा बच जाता है। बहुत कम समय में हम अच्छे से पोछा लगा लेंगे अपने घर में। और जैसे हम बैठकर पोछा लगाते हैं मतलब सादा कपड़े से तो बहुत ज़्यादा टाइम लगता है और इससे फटाफट पोछा लग जाता है। अब मैं अपनी किचन में लगा रही हूँ यहाँ पर और जो मेरे घर की रेगुलर चप्पल है जिसको मैं अंदर अंदर पहनती हूँ, वो मैंने पैरों में डाल रखी हैं। तो यहाँ पर मैंने बाहर तक पोछा लगा लिया है। अब सातवां नंबर पे मैं यहाँ पर अपने गेट वगैरह पे कपड़ा मारती हूँ। रोज़ मैं कपड़ा इस पे मारती हूँ तो इतनी धूल मिट्टी नहीं जमती है। बस थोड़ा थोड़ा हम इस पे कपड़ा फेरते हैं तो एकदम क्लीन हो जाता है और सारे गेट वगैरह पे मैं कपड़ा फेर दूँगी। तो रेगुलर हम काम करते हैं तो रोज़ इतनी गंदगी नहीं जमती है, बहुत ही इजीली जल्दी से सफाई हो जाती है। यहाँ पर देखिए साफ़ सफाई करके मैंने ये एरिया भी क्लीन कर दिया है। यहाँ पर पोछा वगैरह सब मैंने क्लीन करके यहाँ पे वॉशिंग मशीन को मैंने धोकर और इस कॉर्नर में मैंने सारा सामान इकट्ठा रख दिया है। अब आठवां नंबर पे मैं फिर से अपनी किचन में आई हूँ और लाइट नहीं आ रही है, आपको थोड़ा सा अंधेरा नज़र आ रहा होगा, इतना क्लियर नज़र नहीं आ रहा होगा। अब मैं यहाँ पर सब्ज़ी बना रही हूँ, सब्ज़ी बना के मैं रख दूँगी क्योंकि अभी बजे हैं मतलब वो दस बज चुके हैं। मैंने साढ़े नौ बजे तक मैंने कपड़े वगैरह धो के फ्री हो गई हूँ तो आधे घंटे में मैंने झाड़ू पोछा कर लिया है, आधे पौने घंटे में। तो अभी दस सवा दस बजे हैं तो मैं सब्ज़ी बना के रख दूँगी। इसके बाद में मैं नहाने जा रही हूँ। नहाने के बाद में अब मैं यहाँ पर दसवें नंबर पे मैं यहाँ पर रोटी बना रही हूँ। आटा मैंने लगा लिया है और अब यहाँ पे मैं रोटी बना रही हूँ। गैस को ऑन कर दिया है और अब यहाँ पे टाइम हो गया है लगभग ग्यारह, साढ़े ग्यारह बज रहे हैं। तो अभी मैं रोटी बना बनाऊँगी, फिर यहाँ से साफ़ सफाई करूँगी। तो देखते हैं कितना टाइम होगा, मैं आपको टाइम भी बताती रहूँगी। तो यहाँ पर अब सब जो रोटी खाने वाले हैं सब घर के इकट्ठे हो गए हैं। तो मैं अब रोटी बनाना मैंने शुरू कर दिया है। पहले मैंने सब्ज़ी बना के रख दी थी, फिर मैं नहा के आई थी, अब मैं रोटी बना रही हूँ यहाँ पर। तो फ्रेंड्स, मैं भी आपकी तरह ही सारे काम करती हूँ घर का। ऐसा नहीं है कि मैं घर का काम नहीं करती हूँ, घर का काम भी मैं करती हूँ और आप लोगों के लिए video बनाती हूँ, video के लिए टाइम निकालती हूँ। देखिए दिन भर मैं बहुत बिजी रहती हूँ। अब मैंने यहाँ पर रोटी बना ली है तो हैंड टू हैंड मैं ये सारे बर्तन सिंक में रख रही हूँ। तवे वगैरह सारी चीज़ मैं सिंक में रख दूँगी। नैपकिन को मैं यहाँ से अच्छे से झाड़ के अपनी डेरों में रख दूँगी यहाँ पर। देखिए हम अपने काम को हैंड टू हैंड निपटाते रहते हैं तो हमारा टाइम भी बचता है और मतलब हमारी जो किचन है वो क्लीन रहती है।
अब देखिए यहाँ पर मैं पहले अपने चूल्हे को साफ़ कर रही हूँ, फिर दोनों साइड के प्लेटफॉर्म को साफ़ कर दूँगी। तो हमारी जो किचन है एकदम क्लीन रहती है। हम काम को पड़ा छोड़ देते हैं, जैसे खाना बनाया, खाना खा के फिर आराम करने लग जाते हैं, फिर कोई दूसरा काम करने लग जाते हैं। हमारी किचन तो कई बार तो ऐसा होता है कि सुबह खाना बनाते हैं तो शाम तक वो मतलब किचन ऐसी गंदी पड़ी रहती है, तो मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैं अपनी किचन को हैंड टू हैंड साफ़ करती हूँ, मेरा टाइम भी बचता है और बाद में टेंशन भी नहीं रहती कि अभी किचन का काम बाकी है। और किचन एकदम चौबीस घंटा क्लीन नज़र आती है। अचानक से कोई भी घर में आ भी जाए तो ऐसा नहीं कि हमारी किचन एकदम गंदी है, हमको ऐसा अजीब सा फील हो। तो यहाँ पर देखिए मैंने दोनों साइड के मैं अपने प्लेटफॉर्म को साफ़ कर रही हूँ। अब मैं इस साइड में भी थोड़ा-थोड़ा कपड़ा फेर दूँगी, क्योंकि मैं अपनी किचन को जैसे ही मैं खाना बनाती हूँ, कोई भी काम करती हूँ किचन में हैंड टू हैंड साफ़ करती हूँ तो इतनी ज़्यादा गंदी नहीं होती है। बस मुझे थोड़ा-थोड़ा सा कपड़ा मारना पड़ता है और इस काम में पाँच से दस मिनट का टाइम भी नहीं लगता है। और देखिए इसके बाद में जो भी मैंने यहाँ पे बर्तन रखे हैं मैं इनको साफ़ कर लूँगी, जैसे कि चूल्हे के आइटम, रोटी बनाने की पराती, चकला बेलन, तवा वगैरह, ये मैं हैंड टू हैंड साफ़ करके रख देती हूँ। और जो बाकी बर्तन निकलेंगे जब हम सब खाना खा लेंगे वो मैं तब साफ़ करूँगी। तो देखिए ये मैंने यहाँ पे धो लिए हैं। अब इसके बाद में मैं तुरंत सिंक को भी साफ़ कर दूँगी। देखिए मैं जब भी बर्तन धोती हूँ तो अपने सिंक को हैंड टू हैंड साफ़ कर देती हूँ, ताकि हमारे सिंक में गंदगी ना जमे और हमारी किचन एकदम क्लीन दिखे। तो इसके बाद में देखिए अब हम खाना खाएंगे। तो अब मैं जा रही हूँ खाना खाने। और देखिए खाना खाने के बाद में जो भी बर्तन निकले हैं अब मैं इनको साफ़ करूँगी। जैसे कि मैंने आपको बताया मैं अपने बर्तनों को इकट्ठा करके नहीं रखती हूँ, मैं हैंड टू हैंड धो लेती हूँ। तो देखिए हमारे बर्तन ज़्यादा इकट्ठे नहीं होते हैं और हम बहुत ही कम समय में अपने बर्तन को अच्छे से साफ़ कर लेते हैं। तब हम सुबह से लेके दोपहर तक के बर्तनों को इकट्ठा करते हैं तो बर्तन सूख जाते हैं और फिर टाइम भी ज़्यादा लगता है और हमारे बर्तनों में स्क्रेच आते हैं। इसलिए हैंड टू हैंड हम अपने बर्तनों को साफ़ करेंगे तो हमारा टाइम भी बचेगा और हमारे बर्तनों में स्क्रेच भी नहीं आएंगे। तो यहाँ पर मैंने बर्तन धो लिए हैं, ये देखिए। अब मैं यहाँ पे सिंक को अच्छे से साबुन से और ब्रुश से साफ़ करूँगी। पहले तो मैंने थोड़ा-थोड़ा उसे साफ़ किया था। अब पूरा काम जब हो गया है तो मैं अपने सिंक को एकदम क्लीन कर दूँगी। तो अब मैं नीचे से जो सिंक वाली ब्रुश है उसी से साफ़ करूँगी। ये देखिए।
देखिए, हम किचन को साफ़ नहीं करते हैं, बाकी हम पूरी किचन को क्लीन कर देते हैं, तब भी हमारी किचन क्लीन नहीं लगती है, क्योंकि सिंक में ही सबसे ज़्यादा गंदगी जमती है और किचन साफ़ है तो पूरी किचन हमारी क्लीन लगती है। यानी कि सिंक साफ़ रहता है तो पूरी किचन क्लीन लगती है। तो यहाँ पे मैं अपने सिंक को हैंड टू हैंड क्लीन करती हूँ और जो भी आसपास गंदगी थोड़ी बहुत छींटे वगैरह लगती हैं वो भी मैं हैंड टू हैंड क्लीन कर देती हूँ ताकि हमारी किचन 24 घंटा एकदम क्लीन नज़र आए। और जब किचन क्लीन रहती है तो काम करने में बहुत ही अच्छा लगता है। किचन अगर हमारी गंदी रहती है तो काम करने को मन ही नहीं करता है। अब यहाँ पर देखिए छींटे वगैरह लगते हैं तो मैं नल पे भी हैंड टू हैंड कपड़ा फेर देती हूँ। बाकी जो प्लेटफॉर्म वगैरह है वो मैंने रोटी बनाने के बाद में दोनों साइड के क्लीन कर दिए थे। अब देखिए हमारी पूरी किचन क्लीन हो गई है। अब शाम तक मेरी किचन एकदम क्लीन नज़र आएगी और शाम को जब मैं खाना बनाऊंगी तो बहुत ही अच्छा लगेगा। फिर शाम का खाना बनाने के बाद में मैं अपनी किचन को फिर से क्लीन करके और तब मैं सोती हूँ। बर्तन वगैरह सब मैं शाम को ही साफ़ करके रख देती हूँ और अपनी किचन को इसी तरह से क्लीन करके तब मैं सोती हूँ शाम को। तो फ्रेंड्स, आपने देखा हमने कितनी मतलब आसानी से अपने सारे काम को निपटा लिया है। अब बजे हैं मतलब दोपहर के दो बज रहे हैं। दो बजे तक मैंने अपने पूरे काम को निपटा लिया है। आज मैंने कपड़े भी धोए हैं, बाकी दिन तो मैं कपड़े भी नहीं धोती हूँ क्योंकि कपड़े मैं इकट्ठे करके धोती हूँ। और अब दो बजे हैं, अब इसके बाद में हम अपना कोई भी पर्सनल काम कर सकते हैं, जैसे कि मैं यूट्यूब पे video बनाती हूँ तो मैं अब इसके बाद में video बनाती हूँ, लेकिन आज संडे है तो मैं संडे की छुट्टी रखती हूँ, आज मैं video नहीं बनाऊँगी। अगर संडे नहीं होता तो मैं अब फिर अपनी यूट्यूब की video शूट करती। आज मैं जो मैंने कपड़े धोए उनकी प्रेस वगैरह कर लूँगी और फिर शाम का खाना बना के किचन को साफ़ करके सो जाएंगे। तो बस ये था हमारा घर का काम। तो कोई ज़्यादा काम नहीं रहता है, बस हमारी सोच रहती है और काम करने का सिस्टम रहता है। तो फ्रेंड्स, अगर video पसंद आई हो तो video को LIKE SHARE ज़रूर करें, channel को SUBSCRIBE करें।